अब चल रहा हूं जो मेन पॉइंट है जहां मुझे एक्चुअली फोकस करना है और उसके बाद बचे हुए पॉइंट फोकस करना है, वो है ADR, वो है ADR. आइए ADR के ऊपर, ADR, GDR एंड IDR बहुत इंपॉर्टेंट एक क्वेश्चन इस अटेम्प्ट में इससे रहने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं। ADR एक ऐसी कंपनी का नाम लेते हैं जो अमेरिका में बड़ा इंटरेस्टेड है। कौन सी कंपनी हो सकती है? टीसीएस हो सकती है क्या? टीसीएस की बात कर लेते हैं। दो मिनट लगा के ध्यान से सुनना आप। जैसे आपको डेट सिक्योरिटाइजेशन समझाया, जैसे आपको कॉल एंड पुट समझाया, जैसे बाकी चीजें आपको एक्सप्लेन करी है, यूरो एंड फॉरेन करेंसी बहुत कंफ्यूजिंग पॉइंट होता है, वो हमने दोनों बॉन्ड समझे और फिर उसके वेरिएशन समझने मुश्किल नहीं होते, लेकिन उनको फंडामेंटली डी, उसको डिकोड करना, मतलब बच्चे लॉन्ग टर्म तक बड़े हो जाते हैं, ca बन जाते हैं, उसके बाद भी कंफ्यूज, अचानक से पूछो तो उल्टा ही बोल देंगे। तो इसलिए मैंने वहां पे आपको बार बार हाईलाइट करके दिया क्या याद रखना है, ठीक है। यंकी याद रहेगा तो फॉरेन करेंसी याद रहेगी, और यंकी का कैरेक्टरिस्टिक्स आपको याद ही होगा, बुलडॉग याद रहेगा आपको तो याद रहेगा, ठीक है, ऐसे समझ लेना। और यूरो में ध्यान रखना कि यूरो का कोई मतलब नहीं होता है, ठीक है, और जहां सेंट्रल बैंक है बस वहां वाली करेंसी से वहां उस कंट्री में रिलीज नहीं होगा, बाकी सब जगह होएगा, ठीक है। मतलब रुपी वाला इंडिया में ना हो करके बाकी किसी भी कंट्री के लिए ओके है। अब ध्यान से सुनो, लेकिन यही जब ग्लोबल इश्यू होगा तो मल्टीनेशनल, इंडियन मल्टीनेशनल जब इश्यू करेगी कि विदेशों से पैसा मंगा रही है मसाला बॉन्ड, तो वो इंडिया में भी बिक सकता है और बाहर भी बिक सकता है, ठीक है। यस, टीसीएस, अब हम बात कर रहे हैं टीसीएस की, ध्यान से सुनना, स्टोरी सुनना। टीसीएस इंडिया में ट्रेड कर रहा है, इंडियन स्टॉक मार्केट पे, बीएसई पे, एनएसई पे रजिस्टर्ड है, है रजिस्टर्ड। एग्जाम्पल के तौर पे इसके 100 करोड़ शेयर्स हैं और इंडियन मार्केट में इंडियन स्टॉक एक्सचेंजेज के ऊपर ऑन एन एवरेज, मैं एक प्राइस ले रहा हूं कोई, 100 रुपए पे ट्रेड कर रहे हैं, ट्रेडिंग एट रुपी हंड्रेड, 100 रुपए पे ट्रेड कर रहे हैं। तो इंडिया में तो बहुत बढ़िया काम चल रहा है, बड़ी अच्छी रेपुटेशन है। अब कंपनी के दिमाग में आया फितूर, मतलब दिल, दिल बहलाने को ख्याल अच्छा है गालिब, लेकिन क्या था कि इनको आगे बढ़ने का दिल करा। इन्होंने बोला यार अपन भी इंटरनेशनल होना चाहते हैं, अपन भी थोड़े रेपुटेशन कमाना चाहते हैं, अपन भी थोड़ा दुनिया को दिखाना चाहते हैं, Indian company Tata TCS consultancy service क्या चीज़ है, आखिर आखिर दुनिया देखे तो सही। और अपनी देखो क्या ना, इज्जत बहुत प्यारी होती है हर किसी को, हर कोई चाहता है कि हमारी रेपुटेशन, हमारी ब्रांड बिल्डिंग, हमारी इज्जत, हमारा टशन, अपन लोग नहीं चाहते क्या?
जरा सा थोड़ा अपने डोमेन में फेमस होते तुरंत सोचते पैन इंडिया फैल जाना है, पैन इंडिया फैल गए तुरंत प्लान करने लग जाते हैं, यार अभी तो इंडिया में लगभग लोग जानने लगे हैं, बाहर भी जाने, पाकिस्तान में भी अपने को थोड़ा फेमस करें, इधर कनाडा में भी फेमस करें। नहीं, इंडियन मतलब ऐसी मेंटेलिटी होती है कि वहाँ भी लोग जाने, किसी अच्छे या बुरे जिस रीजन से जाने, लेकिन अपने को थोड़ी चाहत हो जाती है। ऐसे ही टीसीएस के भी दिल में चाहत है, इधर बांग्लादेश में भी लोग जाने, कम से कम पड़ोसी वड़ोसी तो जाने ही, चलो कोई बात नहीं, तो मोहल्ले में भी अपन चाहते हैं अपनी थोड़ी इज्जत हो, है ना। तो ये कंपनी भी चाहती है थोड़ा सा इज्जत बढ़ाना अपना। तो वो कहते हैं ना ड्रीम यूएसए, तो यहाँ वर्ड ले लो ड्रीम यूएसए, यूके, जापान। तो इसी से पैदा हुआ ADR, GDR, IDR. ध्यान से सुनना, अभी रुक जाओ। ADR का फुल फॉर्म क्या है? अमेरिकन डिपॉजिटरी रिसीट। मतलब यहां बात अमेरिका की हो रही है, अमेरिका की हो रही है। तो अभी मेरे लिए ना, अभी मेरे लिए, अभी ध्यान से सुनना, ड्रीम देख रहा हूं, सपना देख रहा हूं, वहां पे सक्सेसफुल है। अभी मेरे लिए यूके और जापान बंद है क्योंकि मैं अभी ADR डिस्कस करने जा रहा हूं। तो मैं अभी dream America, one America, great America, America once again वाला स्लोगन अभी अपना क्या नाम है उसका, डोनाल्ड ट्रंप का, वही याद आना चाहिए, ठीक है, यस। तो इसने सोचा लेकिन जाए कैसे, वहां की मार्केट में एंट्री कैसे करें। मतलब अमेरिका जाना मतलब नेस्डेक के ऊपर जाना, अमेरिका जाना मतलब न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज पे लिस्टिंग करना, और इन दोनों पे लिस्टिंग करना मतलब गधे जन्म को छुड़ाना है, मतलब गधे का जन्म छूट जाएगा, लिस्टिंग इतनी आसानी से नहीं होगी। और खास करके नए कंपनी के लिए, जब तक कोई कंपनी ग्लोबली बहुत फेमस नहीं है या अमेरिकन कंपनी नहीं है, स्टैब्लिश्ड नहीं है, बड़ा मल्टीनेशनल नहीं है, तब तक यहाँ पे लिस्टिंग मुश्किल ही नहीं नामुमकिन है। इंडिया में आपका नाम होगा लेकिन वहां के हिसाब से you are not that big, या तो फॉर्च्यून 500 में आप आते हो, मतलब व्हाटसोएवर, तभी जाके आपकी लिस्टिंग थोड़ी सी खिसकेगी, मतलब वहां पे थोड़ा स्ट्रिंजेंट प्रोसेस है। और ये ना, इसको मॉनिटर कौन करता है, अभी थोड़ी देर पहले बताया था आपको, कौन करता है, SEC, security exchange commission, ठीक है, सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन गवर्न करता है इसको। तो इससे परमिशन लेने के बहुत सारे स्ट्रिंजेंट, क्या है, स्ट्रिक्ट रूल्स हैं। मतलब आपको एक तो यूएस गैप की सारी फॉर्मेलिटी पूरी करनी पड़ेगी, वहां के जितने इंस्टीट्यूशनल एट्रीब्यूट्स होंगे उनको पार करना पड़ेगा, इनका रेगुलेशन होगा पूरा, मतलब कंप्लायंस बहुत तगड़ा है, कंप्लायंस बहुत हेवी है। तो इसका रूट निकाला टीसीएस ने, देखो रूट, रूट क्या निकाला इसका, अमेरिका में टशन तो है अब तो दिल में, मतलब क्या है ना कि हमने है देखा एक ख्वाब, उसको करना है हमें पूरा आज। तो अभी अपने को क्या करना पड़ेगा, कुछ तो करना पड़ेगा, हिम्मत तो हार के बैठ गए तो बात खत्म हो जाएगी। तो इसने पकड़ा एक अमेरिकन बैंक को, किसने, टीसीएस ने। किसको पकड़ा, अमेरिकन बैंक को। नाम बताओ एक अमेरिकन बैंक जो इंडिया में ऑपरेट करता है, बैंक ऑफ अमेरिका, पांच छह ब्रांचेस तो हैं, BOA, books of accounts नहीं, बैंक ऑफ अमेरिका। भाई अच्छे से सुनना। अब इसको पकड़ा, बोला भाई तू तो वहीं का रहने वाला, तेरे साथ ही चलता हूँ, तू ले चलेगा मेरे को अपनी प्लेन में बिठा के। बोला हाँ कोई ना कोई तो ऑप्शन निकाल ही लेंगे अपन, जुगाड़ करते। इसको सेटिंग शूटिंग करी, इसके पास गए कौन, टीसीएस के मालिक लोग, प्रमोटर लोग, टीसीएस के प्रमोटर लोग। देखो मेरी स्टोरी थोड़ी लंबी होती है, मैं क्या करूं, मैं प्यार प्यार से घुमा घुमा के बातें बताता हूं। मैं ऐसे नहीं बोलूंगा टीसीएस के प्रमोटर यहाँ गए, ऐसे किया, ऐसे किया, ऐसे किया। मैं अभी सुनाऊंगा तुमको समझ में आ जाएगा, दो दिन के बाद पूछूंगा, आधे घंटे बाद पूछूंगा, हाँ सर वो गए थे प्रमोटर कहीं तो गए थे, भूल जाओगे। हिस्ट्री सिविक्स ज्योग्राफी बेवफा, रात पढ़ा सुबह सफा। जरा ध्यान ध्यान से सुनो, थोड़ा गप्पे मार मार के तो समझ में आएगी। प्रमोटर लोग गए इसके पास, बोले भाई ऐसा है अमेरिका में अपने को एंट्री चाहिए। तो बोला ऐसा है कि हम आपके थ्रू एंट्री लेना चाहते हैं। सर इसको स्ट्रेटेजिक अलायंस बोल सकते हैं क्या? बोलिए सारे लोग, स्ट्रेटेजिक अलायंस। सारे एसएम के बच्चे जरा मुझ पे तवज्जो देंगे। स्ट्रेटेजिक अलायंस में आपने इसके एडवांटेज में एक चीज पढ़ी थी, पॉलिटिकल एडवांटेज पढ़ा था क्या? मैं कनेक्ट कर रहा हूं आपके सब्जेक्ट से कर रहा हूं, आउट ऑफ द सब्जेक्ट नहीं लेके जा रहा। F M S M combined है ना, तो उधर ही टिका के आपको जवाब दे रहा हूं। पॉलिटिकल एडवांटेज, पॉलिटिकल था ना, पोज, पोज में ऑर्गेनाइजेशनल था, स्ट्रेटेजिक था, है ना, तो इकोनॉमिकल था, इकोनॉमिक एडवांटेज था, और एक थी पॉलिटिकल एडवांटेज। उसमें क्या था कि अगर दूसरी कंट्री में एंट्री में दिक्कत है, वहां आप काम नहीं कर पा रहे हो, तो किसी सब्सिडरी के थ्रू, किसी पार्टनर के थ्रू, किसी कोलेबोरेशन के थ्रू आप वहां एंट्री कर सकते हो। ये इसी का एक बढ़िया एग्जांपल है बेटा, याद रखना। ADR कभी वहां लिखना हो तो वहां यूज कर सकते हो। अब ये बात कोई आपको नहीं बताएगा जब तक fmsm एक बंदे से नहीं पढ़ते, या एक बंदा जो fmsm दोनों को इक्वली नहीं जानता हो। अब क्लेम नहीं कर रहा कि मैं बहुत बड़ा महापंडित हूं, I am the god of this subject और ये और वो, दुनिया में और भी बहुत सुखनवर हैं, दुनिया में और भी बहुत अच्छे, लेकिन कहते हैं कि गालिब का अंदाजे बयां कुछ और है। एक से एक दुनिया में इंटेलिजेंट लोग हैं, books and teachers are always good and better and best, but अंदाजे बयां किसका कैसा है ये इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। यस, ये बोरिंग सा टॉपिक है थियरी, बट फिर भी we are trying to make it little practical. तो ये वाला एडवांटेज लेना चाहता हूं मैं, और इसके लिए मैं गया हूं बैंक ऑफ अमेरिका के पास और इसको बोलता हूं देख भाई ऐसा है, मैं अपने टेन परसेंट शेयर, ये जो टेन परसेंट है ना, टेन परसेंट प्रमोटर लोग बोलते हैं टेन परसेंट हम आपको देते थे, मतलब दस crore, ten crore shares of rupee hundred each हम आपको सेल कर देते हैं, बैंक ऑफ अमेरिका को सेल कर देते हैं, हम आपको देते हैं, आप हमें एंट्री कराओ। दस परसेंट तो लेके पहुंचे यार अमेरिका, कम से कम इंडियन मार्केट का दस परसेंट तो अमेरिका देखे टीसीएस कैसा है, अपनी भारत माता की जय, जय हिंद बोलो, यस सर, एकदम पूरी देशभक्ति से ओत प्रोत होके पहुंचे वहां पे अमेरिकन ड्रीम को पूरा करने, अपने अपना झंडा बुलंद करने वहां पे। तो डील क्या होती है, इसने बोला ठीक है सर बेच दो, रेट तय होता है। से ये डील बनती है टेन करोड़ शेयर्स, नेगोशिएशन होती है ना थोड़ा डिस्काउंट पे, एट रुपी 96 से फॉर एग्जांपल 96 रुपी पे बात बनती है इंडियन रुपी पे, लेकिन जाना अमेरिका है, इंडियन रुपी पे जाना अमेरिका है, जाना अमेरिका है, तो ये कितना डॉलर हुआ 96 कितना डॉलर हुआ? आज की डॉलर की प्राइस बताना, आज की डॉलर की प्राइस बताना, आज की डॉलर की प्राइस बताना मित्रों। 86 के आसपास होगा, 86.40 या समथिंग होगा, ठीक है, वन डॉलर इतना रुपी होगा। बोलो यस और नो, चेक करो जब तक मैं बोल रहा हूं, जब तक आप चेक करके बताओ, मैं कैलकुलेटर ले रहा हूं हाथ में। और 96 को 86.40 से डिवाइड करो, तो अगर 96 को आप डिवाइड करोगे 86.40 से, तो 96 divided by 86.40 is equal to 1.11, 1.11 dollar. ये हो गया सर एक शेयर की औकात हमारी। अब ये देखने में बड़ा गंदा लगेगा, लगेगा ना? 10 लाख शेयर लेके पहुंचे, 10 करोड़ शेयर लेके पहुंचे, और ये देख लो हालत। तो इन्होंने डिसाइड किया कि यार ये कहीं भी ले जाके ना ऑफर करेंगे अगर कि भाई एक शेयर वन पॉइंट वन वन डॉलर का है, डॉलर वन पॉइंट वन वन, कहेंगे यार ये कंपनी ना अमेरिका में कोई ट्रस्ट ही नहीं करेगा, बोला डूबती हुई कंपनी है, बकवास कंपनी है, बताओ यार एक डॉलर क्या औकात है इसकी, एक सवा डॉलर की कंपनी है। इंडिया में क्या बोलते हैं इसको, 96 तो फिर भी अच्छा लगता है, मीडियम स्टॉक है, 5 10 20 50 रुपए वाले को तो बोलते हैं पेनी स्टॉक्स, है ना, तो वहां भी ऐसे ही ट्रीट किया जाएगा बेचारा चिंदी सा छोटू सा। तो व्हाट इज द ऑप्शन, तो इस पर डिसाइड हुआ कि ऐसा करते हैं 20 शेयर्स को, 20 shares is equal to 1 unit, इसमें कन्वर्ट कर देते हैं, कन्वर्ट कर देते हैं, अपने को क्या है, अमेरिका में लॉन्च करने के लिए कन्वर्ट कर देते हैं। 20 shares is equal to 1 unit and 1 unit is equal to, इसी को बोला 1 अमेरिकन डिपॉजिटरी रिसीट, 1 ADR। अब बताना एक ADR की कीमत कितनी हो गई, 20 शेयर्स इंटू 1.11 डॉलर करना यार, into 20 is equal to twenty two, twenty two point two two dollar. अब थोड़ा सा अच्छा रिस्पेक्टेबल आया, बाईस, साढ़े बाईस डॉलर, सवा बाईस डॉलर के आसपास का अपना एक ADR गया। कितना ADR गया अमेरिकन मार्केट में सर? 10 करोड़ शेयर्स थे, 10 करोड़ को आप डिवाइड कर दो 50 से, सॉरी 20 से, तो सर 50 लैक्स, 50 lakhs ADR, 50 lakhs ADR पहुंच गए कहां? अमेरिका। किसके थ्रू? बैंक ऑफ अमेरिका के थ्रू। किसके? टीसीएस के। एंट्री हो गई क्या अमेरिकन मार्केट में? और वहां पे, वहां पे ध्यान से सुनो, वहां पे बैंक ऑफ अमेरिका के काउंटर पे, किसके काउंटर पे? बैंक ऑफ अमेरिका के काउंटर पे, बैंक ऑफ अमेरिका के काउंटर पे बिक रहा है क्या हमारा ADR? कितने का? से 22.22 डॉलर का एक ADR, वन ADR ऑफ टीसीएस। पहुंच गया टीसीएस वहां पे, इज्जत बढ़ गई। अब कितना बिका नहीं बिका, कितना चल रहा है, लेकिन 50 लाख ADR अमेरिका में पहुंच गए बैंक ऑफ अमेरिका के रेफरेंस से। और इसकी सेल परचेज कैसे दिखती है, मतलब है सेलिंग प्राइस, बाइंग प्राइस, ये सब फिक्स होता है। मतलब ये तो नेगोशिएशन है ना, prices are what negotiable in the market. तो से अगर लिखा है अगर बाय करना है तो तेईस रुपये पे, तेईस डॉलर पे बाय कीजिए, सेल करना है तो हम आपका बाईस पॉइंट वन पे लेंगे, डॉलर इतने पे लेंगे, बाय सेल का प्राइस ये। अब, अब ये चलता रहेगा ऊपर नीचे ऊपर नीचे, स्टॉक मार्केट जैसे मूव करता है वैसे इसका भी प्राइस अप एंड डाउन होता रहेगा। जैसी डिमांड एंड सप्लाई होगी उसके अकॉर्डिंग इसकी प्राइसेस वहां पे सेलिंग एंड बाइंग की प्राइसेस फिक्स होती रहेगी। अगर बाय ज़्यादा होएगा तो ऑब्वियसली डिमांड ज़्यादा बढ़ेगी, तो ऑब्वियसली इसकी फिर प्राइस उसी हिसाब से, उम, चेंज होएगी, ठीक है। डिमांड एंड सप्लाई पे डिपेंड करेगा बाकी चीज़ें, ठीक है। तो ये हो गया सर ADR का डेफिनेशन, ये हो गया ADR का प्रोसेस। सर इसको बोलते हैं फेज वन ADR। तीन फेजेस में होता है, आपको नहीं पढ़ना, सिर्फ बोल देता हूं, बोल, लिखता नहीं हूं। अभी क्या हो गया कि इसको फेज वन ADR बोलते हैं, मतलब ADR का पहला फेज जब टीसीएस ने अमेरिकन मार्केट में एंट्री कर ली थ्रू बैंक ऑफ अमेरिका। कैसे एंट्री करी सर, फिर से बोल देता हूं। प्रोमोटर्स ने अपना कुछ पार्ट ऑफ द शेयर किसको दे दिया, बैंक ऑफ अमेरिका को दे दिया। तय हुआ कि ठीक है भाई 96 रुपए पे हम, आप हमें दे दो, ठीक है, आपने 100 101 पे आप मार्केट में बेच रहे हो इंडियन मार्केट में, हमें 96 पे दे दो। अब 96 का हमने डॉलर कन्वर्जन किया, फिर उसमें यूनिट्स कुछ डिसाइड किए कि ठीक है इसको रिस्पेक्टेबल वॉल्यूम दिखाने के लिए, आ, इसका प्राइस दिखाने के लिए हमने 20 शेयर्स को एक यूनिट में, मतलब एक ADR में कन्वर्ट किया। ये फॉर्मूला सब अपना अपना लगा सकते हैं, इधर कोई स्टैंडर्डाइजेशन नहीं है। इतना करने के बाद, अच्छा ऐसा क्यों किया, क्योंकि वहां पे डायरेक्ट सिक्योरिटी रजिस्टर करना, इक्विटी वहां पे स्टॉक मार्केट में डायरेक्ट जाके सेल करना, रजिस्टर करना मुश्किल था। चलो कोई बात नहीं। फिर इस तरह से हमने यूनिट डिसाइड किए, 50 लाख ADR पहुंच गए, पहला फेज। दूसरा, अब क्या करेगा, इसको बैंक ऑफ अमेरिका वहां लिस्टिंग करा देगा, ये फेज दूसरा। और लिस्टिंग करने के बाद धीरे-धीरे और भी कंप्लायंस करते करते जब ये यूएस गैप्स की रिक्वायरमेंट फुलफिल कर देगा, जब ये सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन की रिक्वायरमेंट फुलफिल कर देगा, फाइनली टीसीएस वहां पे रजिस्टर हो जाएगा स्टॉक एक्सचेंज अमेरिका के न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज या नैस्डैक के ऊपर। So sir that is called completion of the ADR, third phase of ADR। ये फेज है, फेज के बारे में आपसे चर्चा नहीं है, बट ADR आई होप आपको समझ में आ गया होगा।
ADR आपको समझ में आ गया होगा। इतनी स्टोरी डिस्कस करने के बाद मैं नोटिंग भी करने को दूंगा। अब सर सुनो, GDR क्या है। GDR and IDR are the spin off, इसी की पैदाइश है। मतलब सबसे पहले ADR अगर आप समझ चुके हो कि अमेरिकन मार्केट में एक अपनी इंडियन कंपनी जाके झंडा गाड़े, जिसकी की एंट्री बहुत मुश्किल लग रही है, वहां पे डायरेक्ट रजिस्ट्रेशन नहीं हो रहा, तो क्या करेंगे, वहां के किसी सेंट्रल बैंक या वहां के किसी इंपॉर्टेंट बैंक को पकड़ा, रूट बनाया, अलायंस किया, पार्टनरशिप के थ्रू उसे एंट्री कर गए उस मार्केट के अंदर, financial मार्केट के अंदर। इसी तरह से जब हम लंदन में जाते हैं, लंदन स्टॉक एक्सचेंज में जाके या टोक्यो स्टॉक, लंदन खास करके लंदन स्टॉक एक्सचेंज में जाके हम सीधा रजिस्टर नहीं कर सकते, नहीं कर सकते। वहां पे सेम प्रोसेस से अगर एंट्री करते हैं उसको बोलते हैं GDR, जैसे स्टैंडर्ड chartered के थ्रू गए GDR. और यही चीज, यही चीज अगर आप कोई बाहर की कंपनी सेम चीज इंडिया में करती है, इंडियन मार्केट में एंट्री करने के लिए किसी इंडियन बैंक एसबीआई को पकड़ा और उसके थ्रू सेम प्रोसेस से इंडिया में आ गई phase one, phase two, phase three के साथ, उसको बोलते हैं IDR, Indian depository receipt. Clear हो गया? इतना ही सिंपल सी बात थी। अगर ये स्टोरी समझ में आई और आपको लगा कि स्टोरी में दम है तो एक लाइक ठोको और एक कमेंट बाजू में नीचे डालो कि यस सर ये स्टोरी समझ में आई। अगर सच बता रहा हूं, अगर आपको यूरो एंड फॉरेन अगर उसका डिफरेंस समझ में आया तो प्लीज एक कमेंट लिखना। अगर आपको कॉल एंड पुट समझ में आया तो उसका एक कमेंट लिखना, और टाइमिंग नीचे मेरे को लगा के देना, क्या बोलते हैं, टाइम लाइन आप लोग लगाओगे, आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूं प्लीज। और आपको अगर रियली नहीं मत कसम देनी पड़ेगी तुम्हें, तुम्हारे एक्स की कसम, तुम्हें icai की कसम, जिनके एक्स नहीं है उनकी icai की कसम, लेकिन तुमको ये कमेंट यहाँ पे करना है। भगवान भगवान की कसम खिला नहीं रहा मैं, इलेक्शन का टाइम चल रहा है इंडिया में, भगवान वैसे ही अभी खूब मार्केट में चल रहे हैं अच्छे खासे, क्यों कसम खिलाना, मैं चाहता नहीं हूँ उनकी रेट खराब की जाए, ठीक है, दुनिया ही बेच रही है, मैं क्यों बेचूँ, ठीक है। लेकिन तुमको एक कमेंट करना अगर ये समझ में आया तो। अगर ये समझ में आ गया तो अपने मॉड्यूल पे चलिए, नोटिंग में आके कराता हूँ। <clears throat> बाकी ये बीच के मटेरियल बहुत ही सिंपल से हैं, ये आप करेंगे, इसको मैं बहुत ज़्यादा वो नहीं कर रहा। यस, यहाँ पे आ जाइए पेज नंबर 2.40 के ऊपर, अमेरिकन डिपॉजिटरी रिसीट ADRs। Sir ये पूरा का पूरा मैं आपको पढ़ाऊंगा, तीनों पूरे फुल पढ़ाऊंगा, फुल रीडिंग करवाऊंगा क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले यहाँ पे लिख लीजिए वेरी वेरी हॉट सारे लोग, और इस अटेम्प्ट के लिए, और एमपी सर, जहां जहां मैं एमपी बोलूं तो एमपी सर ही बोलना है। These are security offered by non-US companies who want to list on any of the US exchanges. But ये आसान नहीं है, अभी आपको पूरा प्रोसेस बताया। Each ADR represents a certain number of companies regular shares. हमने क्या लिया था? 20 लिया था। हमने कितना लिया था? एक यूनिट इज इक्वल टू 20 लिया था।
ADR allows US investors to buy shares of these companies without the cost of investing directly in a foreign stock exchange. बाहर नहीं जाना, अमेरिका में ही अवेलेबल है टीसीएस का शेयर, ठीक है, आपको बाहर नहीं जाना, अमेरिका में ही अवेलेबल है। कहाँ है sir? Initially bank of America के काउंटर पे है, जिसको हम बोलते हैं ओटीसी। ओटीसी मतलब om Trivedi classes नहीं, ओ क्या बात है, नाम आ गया ओटीसी, om Trivedi, ये वाला ओटीसी, ये वाला, इसका मतलब था ओवर द काउंटर, ठीक है। जब कोई चीज मार्केट में अवेलेबल होती है उसको बोलते हैं ओटीसी, ओवर द काउंटर, मतलब बैंक का काउंटर वहां अवेलेबल है, ठीक है, यस। उसके बाद The Indian companies have preferred the GDR to ADR because the US market exposes them to a high level of responsibility than a European listing in the area of disclosure, cost, liability and timing. Sir आपको भी पता है इंडियन कंपनी GDR को ए, पे, <clears throat> को ADR के ऊपर क्यों प्रेफर करती है? क्योंकि stringent laws of America, GAAP और सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन, ये केकेडीज मानते ही नहीं जल्दी, समझ में आ रही बात, नहीं मानते ये, अपने को ना उनको थोड़ा सा समझाना पड़ता है, ठीक है, यस, टाइम लगता है। The regulations are somewhat more stringent, regulations are more stringent and onerous even for companies already listed and held by the retail investors in their home country. Sir America में तो एफबीआई से लोग यहाँ जैसे ईडी से डरते हैं ना, वैसे वहाँ एफबीआई से डरते हैं लोग, ठीक है। The most onerous aspect of US listing for the companies is to provide full half yearly and quarterly account in accordance with the accordance with और at least reconcile with US GAAPs. Sir ये सारी चीजें आपको बता दी ना मैंने ADR के फॉर्मेट में, सारा उस डायग्राम के अंदर है। I think this is clear to you, clear to you, ठीक है साहब। GDR, These are negotiable certificates held in the bank of one country representing a specific number of shares of the stock traded in the exchange of other countries. Sir जैसे कि अभी हमने बात किया था ना, ADR सेम प्रोसेस है, सेम प्रोसेस है, लेकिन ग्लोबल, ग्लोबल जैसे ब्रिटेन में जाना है, जापान में जाना है, वहां के स्टॉक, तो उसको क्या बोलेंगे, यूरोपियन यूनियन कंट्रीज में जाना है तो वहां क्या लेके जाएंगे, GDR। अमेरिका में जाना है तो स्पेशल होगा ADR, ADR टफेस्ट है, बट GDR पॉसिबल है। These financial instruments are used by companies to raise capital in either dollar or euros. These are mainly traded in European countries and particularly in London. मतलब अगर यहां जाना हो, यहां इजी है, यहां मुश्किल है, इसी का यूरोपियन फॉर्म, क्या बोला मैंने, ऊपर वाले का यूरोपियन फॉर्म GDR है। सर आपसे क्वेश्चन आ सकता है difference between ADR and GDR, तो ये वर्सेस आ सकता है। यहां से सर एमसीक्यू पॉइंट्स आ सकते हैं कि दोनों में जो डिफरेंस है उसी पे एमसीक्यू पूछा जा सकता है, ठीक है। अब सर इंडियन सिनेरियो में ADR GDR देखते हैं हमारी इंडस्ट्री को कैसे इंपैक्ट करता है।
Just for reading, Indian companies are shedding their reluctant to tap the US market, uh, their reluctance to tap the US market. Yes, Infosys Technologies, मैंने TCS का एग्जांपल लिया था, was first Indian company to be listed in Nasdaq in 1999. तो सर ये तो इंपॉर्टेंट कहानी आ गई, ये तो सर एमपी सर है, सर इसको नोट कर लो, क्या पता इस पे एमसीक्यू आ जाए, क्योंकि सर आपके बुक में है और सर ये इंपॉर्टेंट घटना है। हाउएवर ADR GDR से रिलेटेड ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, to be noted my dear friends, MP sir important घटना है, ठीक है। अभी आपने जितनी भी थियरी की क्लासेस करी होंगी, आई एम नॉट श्योर कि इस तरह से आपने एमसीक्यू मार्क कर करके सारे पैराग्राफ्स पढ़े होंगे। मैं बहुत छोटी-छोटी चीज़ों को रिसर्च करता हूँ, ध्यान रखता हूँ, इसीलिए कई बार मैं आपको एक आध दिन डिले मिलता हूँ, क्योंकि मैं पूरा होमवर्क करके आने की कोशिश करता हूँ। मैं देखना चाहता हूँ कि आखिर क्या वो बात है जो अलग है इस बार नए कोर्स के अंदर। We have to be careful while doing that. The first Indian firm to issue sponsored GDR and ADR was Reliance Industries Limited. ठीक है, besides these two companies, the first company, this, besides these two companies there are several other Indian firms which are, देखो ADR के मामले, स्टॉक एक्सचेंज के मामले में तो इन्फोसिस आगे है, लेकिन ADR, GDR phase 1 phase 2 में भी तो जा सकते थे, तो उसमें रिलायंस आगे है, ठीक है। Besides these two companies, there are several other Indian firms which are also listed in the overseas, uh, <clears throat> ex-, exchanges. These are Wipro, MTNL, State Bank of India, Tata Motors, wow, my favorite, Doc-, Doctor Reddy's Lab, etc. Indian Depository Receipt, देखना, the concept of the depository receipt mechanism which is used to raise funds in foreign currency has been applied in India, Indian capital market through the issue of Indian depository receipts. Same process to gain an entry into the Indian market. ठीक है, लॉक करें सर, ये हो गया।